हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ mutton Kali miri, जो कि बहुत ही टेस्टी बनने वाला है, जिसके लिए मैंने एक किलो मटन लिया है, इसे धोकर रख दिया है बड़े बड़े पीसेस हैं। और ये मैंने एक कुकर लिया है, उसमें चार बड़े चम्मच भरकर घी डाल रही हूँ और उसी में दो बड़े चम्मच में तेल भी डाल रही हूँ। घी से क्या है अच्छा टेस्ट आता है, इसके लिए मैं घी डाल रही हूँ। आप चाहे तो तेल में भी बना सकते हो। ये दो हरी मिर्च मैंने डाली है और बड़े प्याज जो है मैंने कट कर लिए थे पाँच, उसमें से आधी प्याज मैंने डाल ली है इसके अंदर और इसे हम क्या करेंगे, भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। ये देखिए, दो मिनट के बाद मैं इसमें क्या कर रही हूँ, तेज़पत्ता डाल रही हूँ, चार हरी इलायची और काली मिरी और ये लौंग डाल रही हूँ थोड़े से और ये थोड़ा सा अदरक मैंने कट कर लिया है, वो भी मैं इसमें डाल रही हूँ। इसे मिक्स करके और दो मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं। देख सकते हो आप लोग इसका कलर वगैरह। इसे क्या है, हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, बस ये थोड़ी सी गल जाए उस तरह से। देख सकते हो आप लोग, इस तरह से हमें पकाना है। अब मैं क्या करूँगी, इसमें मटन जो है वो डाल दूँगी सारा मटन। और मटन के साथ में मैं क्या करूँगी, ये देखिए काली मिरी पाउडर जो है एक चम्मच भर के मैंने लिया, एक टेबलस्पून, हल्दी आधा टेबलस्पून, धनिया दो टेबलस्पून और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डेढ़ टेबलस्पून मैंने इसमें डाल लिया है और नमक स्वाद अनुसार डालिए आप सब लोग। और ये देख सकते हो, ये मैंने हरा धनिया कट करके डाला है इसमें और इसे हम लोग क्या करेंगे, भून लेंगे पाँच से दस मिनट के लिए। जब तक ये भुनता है, मैंने पानी एक पतीले में तीन से साढ़े तीन गिलास गर्म होने के लिए रख दिया है। हमें इस पानी को बॉईल होने देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पानी जो है वो बॉईल हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, हमारा मटन भी जो है पाँच से दस मिनट मैंने पका लिया है। अब ये पानी को मैं इसके अंदर डाल लूँगी और इसे अच्छे से मिक्स करके कुकर के ढक्कन को जो है हम लोग बंद कर लेंगे। पहले मैं इसे मिक्स करती हूँ अच्छे से। बस अब हम इसको कुकर के ढक्कन को बंद कर देंगे और तीन से चार सीटियाँ लेंगे हम इसकी। तब तक हम क्या करेंगे, देख सकते हो आप लोग, चार हरी इलायची, थोड़ी सी काली मिरी ली है और ये बड़ी इलायची जो होती है काली वाली, उसके अंदर के जो दाने होते हैं वो सारे निकाल लेंगे और छिलकों को हम लोग फेंक देंगे। तो चलो इसके सारे दाने निकाल कर हम क्या करेंगे, इसे पीस लेंगे। आप चाहे तो मिक्सर में भी इसे पीस सकते हो। मैं क्या करूँगी, सिलबट्टे में इसे मोटा मोटा दरदरा कूट लूँगी।
ये देखिए, मैंने दरदरा इसे कूट लिया है। अब ये जो हरी इलायची के छिलके हैं, मैं इसे निकाल रही हूँ। अब एक छोटे कटोरी में मैं क्या करूँगी, सारे मसाले को निकाल लूँगी। देख सकते हो आप लोग, इसे मैंने दरदरा कूट लिया है। अब मैं क्या करूँगी, इसी सिलबट्टे में ये देखिए थोड़ी सी अदरक ली है, तीन हरी मिर्चें। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हो तो और भी ले सकते हो। और ये मैंने लहसुन लिया था, ये देखिए बारीक कूट रही हूँ इसे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमें क्या करना है, थोड़ा सा मोटा मोटा ही हमें कूट लेना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। ये देखिए, अब मैं इसको निकाल लूँगी एक कटोरी में। लहसुन मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया था। चलो अब मैं इसे रख देती हूँ। ये देखिए तीन से चार सीटियाँ हो चुकी है, हमारा मटन भी जो है गल चुका है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए एक कढ़ाई में तेल लेंगे। मैंने थोड़ा तेल और थोड़ा घी दोनों लिया है, डेढ़ डेढ़ चम्मच। और जो बची हुई प्याज है वो इसमें मैं डाल रही हूँ और इसे डालकर मैं दो से तीन मिनट के लिए भून लूँगी। ये देखिए अब इसमें क्या कर रही हूँ, दो मिनट हो चुके हैं। जो मसाले मैंने कूट कर लिए थे वो सारे इसमें डालकर और इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जो है कलर वाली वो भी डाल रही हूँ थोड़ी सी। अब इसे हम लोग पाँच से छः मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच से छः मिनट मैंने इसे पका लिया है। हमारी प्याज जो है बिल्कुल गल चुकी है। अब मैं क्या करूँगी, जो हमारा कुकर में मटन है वो सारा इसमें मैं डाल लूँगी। सारा डालकर जो है दस से पंद्रह मिनट में इसे पका लूँगी। फिर हमारा मटन जो है बिल्कुल बन कर के रेडी हो जाएगा। तो चलो दस पंद्रह मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं। हमारा जो है मटन ब्लैक पेपर बनकर बिल्कुल रेडी है। बहुत ही बढ़िया बना है और बहुत ही टेस्टी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।